स्वागत है आपका Self Study Classes with Sumit Zen YouTube चैनल में सबी सात्यों एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और जिन भी सात्यों ने दोस्तों अभी तक वीडियो को सेर नहीं किया है अपने मित्रों तक सेर जरू करें अपना एस सेसन रोज होता है दोस्तों 9 बजे हम यहाँ पर दोस्तों Old Paper से संबंदे थिन्दी सायत के कुछ महत्पूर्ण प्रस्णों पर चर्चा करते हैं आप लोग भी दोस्तों पढ़ते हैं और आपने Self Study Classes का एप जरू डाउनलोड कर लिया हुआ अपने Self Study Classes है ना आपको डाउनलोड कर लो और दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का सेसन ठीके पढ़ लेते हैं आगे चलके यहां पर आते ठेस कहानी के लेकक कौन है यानि की 88 का प्रस्ण आपको बताना है अगे हैं अमरकांद फड़ी सुनात रेनू या फिर मौहन राकेश ठेस कहानी के लेकक कौन माने जाते हैं आपको बताना है ठेस कहानी के लेकक कौन है और चार विकल्प हैं बढ़िया प्रश्न है ठेस कहानी के लेकक आपको बताना है और उत्तर चला जाता है दोस्तों आपका जल्दी से सभी लोग बताएंगे ठीक है ठीक है ठेस कहानी पड़ी सुनात रेणु ठीक है मलबे का मालेक मौहान राकेश इंटर्व्यू ए अमरकांत की है ठीक है इसको अपन को याद रख रहे हैं ठेस रैनु जी की कभी प्रिया सचिदानन नहीरनन बासाइन अग्गे मलबे का मालेक मौहान राकेश इंटर्व्यू अमरकांत ठीक है आगे चलते हैं अंगला क क्रिटिस्म दा फिलोस्पी आप रेट्रेक कल्चर एंड अनार्की या फिर इंटर्प्रेटेशन इंड टीचिंग आई ये रिचर्ट्स की कौन सी किर्टी नहीं है ये भी कॉस्चन आप से पूछा गया ठीक है तो बताईए सभी लोग प्रेशन किर्मांग के टी नाइन में आपको चेन करना है निवन में से कौन सी किर्टी आई ए रिचर्ट्स की नहीं है नहीं है बताना है तो उत्तर यहां पर आपका चला जाता है बिकल्प नम्मर सी क्यानि की कल्चर एंड अनार्की है ना कल्चर एंड अनार्की ये दोस्तो i.e. Richard's queue नहीं है, बाकी multiple of literary critism है है ना the philosophy of rhetoric है interpretation and teaching है है ना, बाकी c number आपका बिल्कोर शही है c number बिल्कोर शही हो जाईगा फिक है अब यहाँ पर देखो the principles of literary criticism है और दोस्तो practical critism science and poetry the philosophy of rhetoric interpretation and teaching आदी i.e. richards की रचना है जबकि कल्चर एंड अनार की मेत्थि वनार्ड की रचना है ठीक है ये भी आप से पूचा गया है प्रिकासन वर्स के अनुसार निमने कहानियों का सही अनुकरम क्या है एक कहानिया है दोस्तों आपकी इन कहानियों का सही अनुकरम आपको बताना है बताइए सबी ल औरम्श ना भी नम्ब्न आपका जोए आपको माना जाता है ठीकैं aos동 ने कहा था जी की हो गई मक्रील यह सपाल जीक AWARD कर प्रायमचंण जी की ठीक है तो सबसे पहले इंदू मती उशने कहा था मक्रील और कफन ठीक है आचार रामचन शुकल इंदू मती उनीस सो इस भी को दोस्तों हिंदी साहित की प्रतम कहानी मानते हैं कौन मानते हैं आचार रामचन शुकल जी है ना प्रतम कहानी मानते हैं इसको याद रख देना रचनाकाल के अनुसार कहानी संग्रहों का सही अनुकरम आपको बताना है तो अपन इसको सीधे सीधे पढ़ेंगे यहाँ पला जाओ यह देखो इसको सीधे सीधे पढ़ लो रचनाकाल के अनुसार यह तेरे पृति रूप दोस्तो अग्ये जी की है ना भूंक के दिन यह ना कार कौन है अग्ये हैना भूंक के दिन यह स्पाल सतह से उठता आदमी मुक्ति बोध इनको अपन को याद करना है ठीक है अब यहां पर आपको सुमेलित करना है यह दोस्तों आपकी चार बिकल्प हैं सुमेलित करिए यारों के यार मचली मरी हुई सपाट चेहरे वाला आ हैं यारों के यार हैं किसकी रचना है मचली मरी हुई सपाट चेहरे वाला आदमी या फिर कोसी का घटबार यह पूरी हुई-पूरी रचना हैS बताइए सभी लोग है इस नीचे बिकल्प बिद्दित आपके लिए और नबिकल्परों को कॉछन करते हुई आपको आगे ब तो यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर होता है यारों के यार कशना सोपती यारों के यार कशना सोपती ठीक है अब आपका यहां पर सही उत्र मचली मरी हुई मचली मरी हुई यह राजकमल चौधरी की है दोस्तों ठीक है यह आपका बिल्कुल सही हो जाएगा अब देखते यहाँ पर सपाट चहरे वाला आदमी ये किसकी है ये है दूदनास सेह की रचना कोशी का घटबार जोसी तो सेकर जोसी यानि कि आपका राइट आंसर चला जाता एकी तरफ एकी तरफ यानि कि यहाँ पर देखो आप से पूछा जाएगा यारों के यार की रचना कार कौन है बोले कशना सोपती यारों के यार कशना सोपती ठीक है मचली मरी हुई राज कमल चौधरी ठीक है सपाट चेहरे वाला आदमी दूदनास सें की रचना है सपाट चेहरे वाला आदमी दूदनास सें और कोशी का घटबार तो आपको पताई है सेकर जोसी और पाली रचना भीस म सायनी की है ठीक है अब अंगला देखो गुंडा कहानी प्रसाद के किस कहानी संग्राय में संकलेत है सबसे बड़ी बात तो यह है दोस्तों कि गुंडा कहानी आपको पता होनी चाहिए है ना गुंडा कहानी बोले प्रसाद की है प्रसाद है ना गुंडा का प्रसाद बोले हम को बताना इंद्रजाल में आकास दीप पृतिध्वनी या फिर आंधी में गुंडा कहानी प्रसाथ की किस कहानी संग्रह में संकले थे ये आपको चेन करना था प्रश्ण किरमांक 93 का उतर और 93 में आपका राइट आंसर चला जाता है इंद्रजाल इंद्रजाल यानि कि आपक संगरह है शहाया प्रतिध्वनी आकास दीप आधी आधी शन 1922 इसमी में प्रसाथ की पहली कहानी ग्राम हैना इंदू नामक पत्रिगा में प्रकासित uzhone थे यहां पर आपका उत्तर क्या है गुंडा काए में संकले थे इंद्रजाल में इनके कहानी संग्र इनके कहानी संग्रों में दोस्तों ये कहानी संग्र भी पूछे जाते हैं तो छाया इनका कहानी संग्र है प्रसाथ का प्रतीध्वनी है आकास दीप औरांधी ये क्या है इनके कहानी संग्र है इनकी पहली कहानी कौन सी है गिराम जैसंकर प्रसाथ की पहली कहान सी में कुंसी है ग्राम याद रख डिना सताए से उठता आदमी की बिदा क्या है सतात record क्या है का बे कहानी नाटक काबistas की बिदा करना है यह itu सताय से उठता आदमी की बिधा क्या है और 94 का बिलकुल शही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या होगा उत्तर चला जाएगा कहानी कहानी यानि की बी नमबर बी आपका बिलकुल शही है सताय से उठता आदमी की बिधा है कहानी और बी आपका राइट आंसर चला जाएगा ठीक ह सभी लोग बताईए कम लेसुर का मूल नाम क्या है यहापको बताना है तो सभी लोग समांतर कहानि की प квартиरता कमलेसर का मूल नाम बताना है और मूल नाम आपसे पूछा गया तो याद रखेंगे ना क्याला सक्षेता नहीं, दोस्तों यह नीरा सक्षना इनका पूरा नाम था। ठीक है तो यह नम्मर आपका बिल्कुँ सई है। कहानी आंदुलन का निर्मल बर्मानी प्रारम भी किया था दोस्तों आ कहानी आंदुलन अपन पढ़ते थे किस ने किया था निर्मल बर्मानी किया था क्या कहानी आंदुलन को आ कहानी आंदुलन के प्रबर्तक कौन माने जाते हैं आ कहानी आंदुलन के प्रबर्तक कौन माने आंडोलन, आ, बताईए, हैना, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्पेंट, बताओ, बताईए, आख कहानी आंडोलन के प्रवरतर कौन माने जाते हैं, सभी को कमेंट में लिखना है phase के आ कहानी आंडोलन के प्रिबर्टक कौन माने जाते हैं यह उत्तर आपको बताना है, जल्दी से लिखना है, बड़िया प्रशन है दोस्तों और शबी लोगों ने बताया है कि गंगा प्रशाद बिमल आखानी आंदुरन के प्रशाद बिमल ठीक है, बिल्कुल शही आंसर ठीक है बहुत बढ़िया गंगा पिरसंद बिमल आपका बिलकुछ शही हो जाएगा यहां पर देखो आधुनिक नारी अब अपनी पूरी गरिमा देह संपदा और बास्तविक सम्मान के साथ आई है है ना और यहां पर देखो औरतें अब औरतें हैं बेजूंटी स निर्मल बर्मा का आधुनिक नारी अब अपनी पूरी गरिमा देह संपदा और बास्तविक सम्मान के साथ आई है औरतें अब औरतें हैं बेजूंटी सती या बेस्याय नहीं है इसलिए नई कहानी खलना आई काउंसे सूनने है नई कहानी के संबंद में ओ परियुक्त कथन किसका है ओ परियुक्त कथन किसका है 96 का उत्तर आपको बताना है और 96 में ओ परियुक्त कथन की अगर हम बात करेंगे तो परियुक्त कथन है कमले सुरका किसका है कमले सुरका ठीक है ये नम्मर आपका बिलकुल शाही है जो आपने बताया राइट आइंसर बताया है ठीक है अब यहाँ पर दोस्तों बारेन हैस्टिंग्स का साण बहुत बढ़िया प्रश्न है बारेन हैस्टिंग्स का साण सीर्षक कहानी के लेखक कौन है 97 का उत्तर बताना है ठीक है जिन भी साथ तुने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो एक बार लाइक जरूर कर दें ठीक है लाइक आपको जरूर करना है दोस्तों और इसी परकार से बने रहना है बारेन हैस्टिंग्स का साण सीर्षक कहानी के जो लेखक हैं वो लेखक कौन है सुयम प्रकास, अरोन प्रकास, उदय प्रकास या फिर इन में से कोई नहीं चैन करिए सभी लोग सभी को चैन करना है बारन हैस्टिंग्स का साड एक कहानी आपको बताना है कहानी के सम्मंद में है ना ये दोस्तों कहानी सीरसक के लेका कौन है आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है उदय प्रकास, क्या आंसर आया आपका उदय प्रकास जो बिल्कुल सही आंसर है ठीक है, बहुत बढ़ी आप चलिए, देखते हैं अंगला प्रसने, यहाँ पर देखें दोस्तों बारन हैस्टिंग्स का साड सीरसक कहानी के लेका उदय प्रकास हैं, ठीक है, उदय प्रकास हैं अंगलाचनाओं में तरिछ, तरिछ इनकी रचना कई बार पूछी गई है तो तरिछ भी आपको याद रख ले ना दोस्तों, तरिछ भी इनकी रचना पूछी जाती है दर्याई घोडा दत्ता त्रे का दोख ठीक है पाल गुमरा का स्कूटर मोहंदास पीली चत्री बाली लड़की जो की कई बार पूछा गया पीली चत्री बाली लड़की के लेका कौन है ऐसा कई बार पूछा गया वे उदय प्रकास की जितनी भी कहानिया है दोस्तों चाहे व आपका तीसरी कसम फिल में किस लेखक की कहानी पर बनाई गई बताना है किस लेखक की कहानी पर तीसरी कसम फिल में बनी थी प्रशने कि रमांग के 98 98 में आपको चैन करना है वीडियो के एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे और दोस्तों इसी प्रकार से आंगे बढ़ते जा चलिए तीसरी कसम फेल में कि स कहानी किस लेका की कहानी पर बनाई गई और आपने उत्तर लगाया है विकल्प नम्मर B यानि की फणी सुनात रेनू है न ये क्या माने जाती हैं दोस्तो आंचले को पन्यासकार माने जाते रेनूजी हैना इनका प्रतम मेला आचल जो है इंदी का प्रता मांचले को पन्यास भी माना जाता है किसका रेणु जी का इसको अपन को याद करना है यहाँ पर आते हैं तीसरी कसम फिल्म फणी सुनात रेणु की इसी नाम की कहानी तीसरी कसम और फमारे गये गुलफाम की उपर बनाई गई रेणु की अन्य कहानिया रस्परिया या फिर बढ़े घर की बेड़ी प्रैयम चंद की अंतिम कहानी कौन्सी थी है थे उनतिम कहानी कौन्सी थी यह आपको बताना है और 99 का उत्तर बताना है आपको प्रैयम इंटिम कहानी कौन सी थी और प्रेम चंदि की अंतिम कहानी की जब बात आई तो तर चला जाता है कफण कफण यानि कि G B ن नम्बर यह इनकी महान पन्यास का रो कहानी कार्त थे दोस्तो प्रेम चंजी और प्रमे कहानियों की इनकी बात करें तो इदगाह, ठाक और का कुँआ, है ना, बड़े घर की बेटी, सतरंज के खिलाडी, नमक का दरोगा, दो बैलों की कता और पूस की रात, ये माने जाते हैं, ठीके, आलसियों का कोड़ा किसकी रचना है, लल्लू लाल की, मुंसी सदा सु किसकी रचना है, प्रश्न किरमांग 100 का बताते चलें अभी, आलसियों का कोड़ा एक किसकी रचना है, चार बिकल्प है, 100 का प्रश्ना आपको बताना है, ठीके, लास्ट के 10 मिनिट आपको दिये जाते हैं, जो भी आपको पूछना हो, है ना, आप पूछ सकते हो, बीच मे ना तो किसी का नाम लिया जाता है, ना किसी का कुछ किया जाता है, ठीक है, तो जिनको भी जो पूछना है, बीच में, लास्ट में आपके 10 मिनिट हैं, उसमें आप पूछ सकते हो, आलसियों का कोड़ा किसकी रचना है, और आपने बिलकुर सही आंसर लगाया, सितारे यानि कि आपका डी नम्मर जो सितारे हिंद है वो बिलकुर चाही है आलशियों का कोड़ा बिलकुर राइट आंसर सितारे हिंद आपका राइट आलशियों का कोड़ा सितारा हिंद की रचना है इनका पूरा नाम था राजा से उपर साथ हैना इनकी अन्न महत्पूर रचना है बताईए, हत्या नामक आपको बताना है, हत्या नामक कहानी के लेका कौन है, प्रश्न किरमांक 101, हत्या नामक, है ना, हाँ, ए आलसियों का कीड़ा है, आलसियों का कीड़ा, हाँ, बिल्कुर चाहिए, बताईए, हत्या नामक कहानी के लेका कौन है, अग्ये, मुक्तिबो, ज कूलर बंद कर दिए आलसियों का कोड़ा सितारे हिंदी की रचना है और हत्या नामक कहानी के लेका कें दोस्तों जैनेंद्र कुमार यानि कि आपका उत्तर चला जाता है जैनेंद्र कुमार की ओर बी नम्मर आपका सही है जैनेंद्र प्रेम चंदोत्तर हिंदी कता सायत के प्रमुक लेका कें जैनेंद्र द्वारा लिखी गई प्रसिद्ध कहानिया हत्या खेल फोटोग्रापी अपना अपना भाग बाहु बली बातायन नीलम देश की राचकन्या एक दिन इसपरदा पतनी एक कैदी लाल सरोबर मा प्रियोगवादी कभी अग्ये द्वारा लिखी गई कहानियों में त्रपतगा रोज रोज भी आपको याद रख़ेना है ठीक है हर सिंगार रेल की सीटी कभी प्रिया मेजर चोधरी रमंते तत्र देवता और नारंगिया मनसो और पठार का धीरज ये भी आपको याद लिखते थे प्रेम चंद उर्दू में किस नाम से लिखते थे धनपत राय नवाब राय गडपत राय या फिर इनमें से कोई नहीं प्रेम चंद बताना है दोस्तों उर्दू में किस नाम से लिखते थे प्रेमचंद उर्दू में किस नाम से लिखते थे एक सो दो का अंसर प्रेमचंद उर्दू में किस नाम से लिखते थे और लगबक सभी को पता है कि जो प्रेमचंद का बास्तविक नाम था वो तो धनपत रहे था लेकिन और्दू की अगर बात करने तो उद्दू में नबाव राय नाम से लिखती थी क्या नाम से नबाव राय नाम से यानि कि आपका जो बी नमबर है नबाव राय वो बिल्कुट शही है ठीक है हिंदी साहित में कता समराट कहे जाने वाले तथा उपन्यास विदा की प्रिबर्तक मुंसी प्रेमचंद प्राराम में उर्दू में नबाब रायक की नाम से लिखन करती थी धन्पत रायक को प्रेमचंद नाम उर्दू के लेकक दया नारण निगम ने दिया था प्रेम चंद को पन्या समराट की संग्या बंगला कथाकार सरचंदर चटो पाध्या ने दिया था ये आपको याद करना है ठीक है इन सभी को याद करते रहिए वीडियो को लाइक जरू करना है दोस्तों और अपने मित्रों तक सेयर करते रहिए ठीक है अंगला कॉस्चन है आ प्रति बंदित किया गया था प्रेमचंद जी के बारे में सबी लोग जानते हैं दोस्तों हैना अभी अपन ने पड़ा कि इनका बास्तविक नाम सा धन पत्राय नबाब राय नाम से उर्दूक में लिखते थे हैना प्रेमचंद को यह नाम दिया था दया नारान निगम ने ब बताएंगे करबला सोजे बतन निर्मला या फिर गबन प्रेमचंद की किस कर्ति को प्रति बंदित किया गया था एक सो तीन का उत्तर आपको चेहन करना है और उत्तर चला जाएगा सोजे बतन सोजे बतन यानि की B नंबर ठीक है प्रेम चंद की किस किर्थी को प्रिती बंदित किया गया था तो वो किया गया था सोजे बतन को हिंदी के कता समराठ प्रेम चंद की कहानी संग्रह सोजे बतन को अंग्रेजी सरकार ने प्रिती बंदित करके जप्त कर दिया सोजे बतन में पांच कहानी संकले थी दोस्तों इसके दुनिया हुबे बतन है ना सांसारिक प्रेम और देश प्रेम ठीक है इसे और दुनिया का सबसे अन्मूल रतन यह थी दोस्तों ठीक है यह दुनिया का सबसे अन्मूल रतन है मेरा बतन सेक मकमूर सिले मातम इनको दोस्त ने लगबक 300 कहानिया लिखी जो मान सरोवर के 8 भागों में प्रिकासे थे जो लगबक सभी को पता है ठीक है कफन का बताना है आपको कफन कहानी में घीसू और माधाओ कफन के पैसे का क्या करते हैं ये कोस्चन कई बार आया है घीसू और माधाओ कपन के पैसे का क्या करते है सबी लोग बताएं कफन कहानी में घीसू और माधाओ कफन के पैसे का क्या करते हैं पूरिया खरीद कर खाते हैं बोतल भर सराब पीते हैं है ना इन में कोई काम नहीं करती आओ परियोग तो दोनों काम करते हैं क्या करते हैं 104 में उत्तर थुढ़ा सा देखके बता ना और बत्तर हो जाएगा दोस्तो क्या हो जाएगा D number यानि कि तो पर्युक्त दोनों काम करते हैं और D आपका बिल्कुर सही हो जाता ठीक है पूरियां खरीद कर भी खाते हैं और बोतल भर सराब भी पीते हैं ठीक है तो ये कफन कहानी अपन पढ़ते हैं बहुत ही प्रसिद्ध प्रेमचन दिकी ठीक है तो ये डी नम्मर आपका बिल्कु सही है कफन प्रेमचन द्वारा लिखी कई अंतिम कहानी है जिसमें मादाव घीसु नामक जो पातन हैं दोस्तो कफन के पैसे से पूडियां खाते हैं तता सराब भी पीते हैं कफन के पैसे से है ना और मनो विश्रेशन प्रधान कथाकार कौन नहीं है मनो विश्रेशन बादी अपन ने कई वार पढ़ा है मनो विश्रेशन बादी इलाचन जोसी अग्गे सुदार्सन या फिर जैनेंद ध्यान रखेंगे है ना अब आपको बताना है कि मनुविश्रेशन प्रधान कथाकार कौन नहीं है आपका राइट आंसर क्या होगा क्या होगा उत्तर चला जाता है दोस्तों आपका की इलेचन जोसी तो है अग्ये भी है जैनेंद्र कुमार भी है कौन नहीं है सुदर्शन न की कहानी आपको पता होगा इनकी पहली कहानी है ठीक है अंगले कोस्टन की और बढ़ते हैं भोला राम का जियू ब्यंग के लेखक कौन है भोला राम का जियू ब्यंग के लेखक कौन है हरी संकर परसाई है ना ग्यान बाचपेई राम गोपाल या फिर स्रीलाल सोकल है सब ही बताएंगे भोला राम का जिव ब्यंग के लेका कौन है और self study classes एप जरू डाउनलोड करने सबी लोग ठीक है self study classes एप डाउनलोड कर लो और जिन्वी साथियों को दोस्तो अध्यन करना है पढ़ाई करना है वो self study classes में दोस्तो कोर्स ले सकते हैं course करीच सकते हैं और अपना अध्यन बहुत अच्छी से कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर आपका हरी संकर परसाई बोला राम का जिव ब्यंग के लेका के हैं तब की बात और थी जैसे उनके दिन फिरे सदाचार का तावीज पगडंडियों का जमाना तुलशी रास चंदन घिसे आदी ये मानी जाती है ठीक है नारी पात्र मदुलिका का संबंद किस कहानी से है आकास दीप से पुरुसकार से इंद्रजाल से या फिर देवदासी से एक नारी पात्र मदुलिका का संबंद किस कहानी से है और उत्तर बिलकुल सही हो जाएगा है नारी पात्र मदुलिका का संबंद जो है ये है पुरुसकार से पुरुसकार यानि की बी नमबर ठीक है बी आपका बिलकुल सही है ठीक है मदुलिका का संबंद किस से है पुरुसका से और भी आपका राइट अंसर चला जाता है ठीक है बी नमबर जिन्हों ने बता है उनका अंसर बिलकुश चाहिए और दोस्तों अब देखते हैं कुछ और प्रशनों पर हम चर्चा करते हैं यहां पर आ कब हुआ था फटा क से बताओ एक कोईस्चन आपके लिए आया है जैसंकर परसाथ का जन्व कब हुआ था लिखे जल् remedy से और जैसंकर परसाथ का जन्व कब हुआ था यह आपको बता ना है बताएं किस को पता है है और बिलकुल चैंसर आया है कि हैना जैसंकर प्रसाइट का जो जन्म हुआ था वो हुआ था अठारा सो नबासी में अठारा सो नबासी आपका बिल्कुल सही आन्सर है नई कहानी आंदुलन के प्रमुक कहानीकार कौन है नई कहानी आंदुलन के प्रमुक कहानीकार कौन माने जाते है नई कहानी आंदुलन के प्रमुक कहानीकार कौन माने जाते है मोहान राकेस यस्पाल जनेंद्र कुमार या पर दोस्तो इला चंदर जोसी नई कहानी आंदुलन के प्रमुक कहानी कार कौन है ये आपसे पूछा गया था और आपने बताया है आंसर कि सर नई कहानी आंदुलन की अगर बात करोगे तो उत्तर लगाएंगे हम काई में प्रमुक जो कहानीकार माने जाते हैं वो माने जाते हैं दोस्तों मोहन राकेश मोहन राकेश आपका बिल्कुल शही आंसर है ठीक है नई कहानी आंदुलन के प्रमुक कहानीकार है और यह नमर जो है आपका वो बिलकुर शैये यह आपका right answer है मोहर राकेस आपका बिलकुर शैया answer हो जाएगा ठीक है अगला देखो प्रस्तुत बिकल्पों में नई कहानी आंदुर्ण के प्रमुक कहानिकार मौहर राकेस हैं इसको अपन को याद रख़े ना है छीग तो यहां पर देख ले मोहार राकेस के नई कहानी के प्रमो कहानीकारन अमलेकित मोहार राकेस कमलेसॉर धरम्बीर भारति यह राच कमल चौदरी निर्मल वर्मा इस अब ही माने जाते हैं अगला है हिंदी की प्रशिद्य कहानी कसाई बाड़ा के लेखक कौन है और आपको बताना है और आपका राइट आंसर चला जाता है साथियो हिंदी की प्रशिद्य कहानी कसाई बाड़ा और कसाई बाड़ा के लेखक है शो मूर्ती कौन है शो मूर्ती यानि की आपका उत्तर सी बिल्कुल चाहिए ठीक है सी नम्मर आपका सई है हिंदी की प्रशिद्ध कहानी कसाई वाड़ा के लेकक से उमूर्ती है और इनकी अन्न रचना है केसर कस्तूरी केसर कस्तूरी भी है ठीक है कौनसी हिंदी की पहली कहानी मानी जाती है आपको बताना है हिंदी की पहली कहानी कौनसी मानी जाती है पहली कहानी कौन सी मानी जाती है चार बिकल्प हैं चार में से आपको चेन करना है हिंदी की पहली कहानी बताना है और राइट आंसर चला जाएगा दोस्तों आपका क्या बिकल्प नम्मर एक यानि की इंदू मती अब इंदू मती के रिचनकार कौन है तो किसोरी लाल इंतुमती को मॉलक कहानी का क्या के माना चा चायया नूबाद माना जाता है जह कुझा है अब अंगला कोश्चन दोस्तु बंग महिला का असली नाम क्या था ये तो कही बार बंग महिला का असली नाम क्या था बंग महिला का असली नाम क्या था और उत्तर आपका बिलकुल सही चलिया जाता है कि बंग महिला का जो असली नाम था वो नाम था दोस्तो राजेंद रबाला घोस राजेंद रबाला घोस यानि कि आपका बी नमर जो है वो बिलकुल सही है राजेंद रबाला घोस आपका बी सही है बंग महिला का असली नाम राजेंद रबाला घोस था और ये मिरजापुर निवासी बाबू पूर्ण चंद की धर्मपत्नी थी है ना राजंदर बाला गोस बंगमाईला को हिंदी की प्रतम कहानी लेकि क्या सुईकार किया जाता है और इनके द्वार रचित कहानियां है चंदर देव से मेरी बातें कुंभ में छोटी बहू दुलाई वाली और दालिय यह माने जाती है ठीक है सभी कोई बिल्कुल शाही आंसर आया है अब दोस्तों हम यहां पर थोड़े से कॉस्चन और आप से पूछेंगे ठीक है शबी लोग बताना बड़ीया तरीके से दोस्तों चार पांच कॉस्चन आप से पूछे जा रहा है लाइक जरू कर देना जि गद्यकाब के लेखक कौन है साधना गद्यकाब के लेखक कौन है जल्दी से बताईए साधना गद्यकाब के लेखक कौन है पहला प्रश्न आपके लिए है ना बिल्कुल ठीक है साधना गद्यकाब के लेखक कौन है शबी को बताना है साधना गद्यकाब के लेकक कौन है साधना गद्यकाब के लेकक आपको चेन करना है कौन बताता है सबसे पहले और आप लोगों की बिल्कुर सही आंसर आ रहे है कि अगर साधना गद्यकाब पूछा जाएगा तो वो बताए जाएगा किसका राय क्रश्न दास बिल्कुर शही आंसर राय क्रश्ण दास आपका बिल्कुर शही है साधना गद्यकाब के लेकक है राय क्रश्ण दास राय क्रश्ण दास जो आपका बिल्कुर शही है बहुत बढ़िया ठीक है जूठन किसकी आत्मकता है जूठन किसकी आत्मकता है अंगला कोश्चन आपके उत्तर आनी चाहिए लाइक जरू कर दिया सभी लोगों ने जूठन आत्मकता के लेका कौन माने जाते हैं और उत्तर आपका चला जाता है जूठन आत्मकता है किसकी पताईए किसी ने नहीं बताया अभी तक आम प्रकाश बालिमी की बिल्कुर चाहिए आसा जी नीतु जी ब सब्सक्राइए जाती आरक्षन आत्मकता किसकी है जाती आरक्षन आत्मकता के लेका कौन है जाती आरक्षन जाती आरक्षन आत्मकता के लेका कौन है सबसे पहले कौन बताता है देखते हैं जाती आरक्षन जाती आरक्षन आत्मकता के लेका कौन है हैना क्या बताना है रमन जी शबी लोग बताएंगे जाती आरक्षन ये किसकी आत्मकता है जाती आरक्षन आत्मकता के लेका कौन है और जाती आरक्षन आपसे पूछा गया तो उत्तर चला जाता है कैलास नात क्या है कैलास नात ठीक है कैलास नात है जाती आरक्षन आत्मकता जो है दलेत आत्मकता है और कैलास नात इसकी रचनकार है ठीक है कैलास नात माने जाती है बिल्कुल सही है ठीक है अंगला क्वेश्चन आपसे पूछा जायता है दोस्तों आपको बताना है कि मेरे बच्पन मेरे कंधों पर दले तात्म कथा के लेकक कौन है। मेरे बच्पन मेरे कंधों पर दले तात्म कथा के लेकक कौन है और बढ़िया प्रश्न है अच्छा प्रश्न है दोस्तों केलास कौन माने जाते हैं मेरे बच्पन मेरे कंधों पर कौन है किसका है बहुत बढ़िया और बताईए क्लास का टाइम नौ बजे, रोज नौ बजे होती है है ना सिवरास सेह बेचैन सिवरास सेह बेचैन की आत्मकता है दोस्तो मेरा बचपन मेरे कंधों पर मेरा बचपन मेरे कंधों पर ठीक है, बूंद बाबडी आत्मकता किसकी है बूंद बाबडी बूंद बाबडी आत्मकता के लेखक कौन है लेखी का कौन है बूंद बाबडी आत्मकता किसकी है बूंद बाबडी आत्मकता ये किसकी माने जाती है सबी लोग Self Study Classes का एप जरूर डाउनलोड कर लें और बूंद बाबड़ी आत्मकता के जो लेखक माने जाती है लेखिका माने जाती है वो कौन माने जाती है बताइए जल्दी से और उत्तर चला जाता है दोस्तो पदमा सचदेबा बूंद बाबड़ी आत्मकता किसकी है पदमा सचदेबा की किसकी है पदमा सचदेबा की जो बिलकुल सही आंसर है पदमा सचदेबा बिलकुल सही है ठीक है बहुत बढ़िया है ना बहुत बढ़ी आज सभी लोगों ने बहुत अच्छे से बताया है दोस्तो वीडियो को सभी लोग लाइक जरू करें दोस्तो इसी प्रकार से तयारी करते रहें और आंगे बढ़ते रहें ठीक है अध्यन जरूर आपको करना है है ना और दोस्तों जिनको भी self study classes का app डाउनलोड करना है वो app को जरू डाउनलोड करने ठीक है और इसी प्रकार से अध्यन करें ठीक है बिलकुल चाहिए है ना ठीक है तो वीडियो को like और share करें self study classes का app को जरू डाउनलोड करना है है ना और दोस्तों जिन भी सात्यों ने अभी तक वीडियो को share नहीं किया है वो share भी कर दें और अपने मित्रों तक share कर दें एक बार WhatsApp पर Facebook पर share कर दें ठीक है ठीक है और यह दोस्तों self study class का app है इसी प्रकार से जोड़ते रहें ठीक है नीतु जी मैंक बर्मा जी ठीक है बविता जी अनिरुद्ध जी ठीक है हाँ रक्षे सर्मा जी बिलकुल जगदीश जी बिलकुल ठीक है बिलकुल सही है सही है बिलकुल बहुत बढ़िया दार्सु जी बिलकुल राइट है रेकातर पाठी बिसाल जी है ना बिसाल जी क्या पूछ रहें बिसाल जी संबू खत्या है ना नरेंद्र कोईली जी का नाटक माना जाता है संबू खत्या है ना अरोन राजपूज जी लरिता जी प्रमोध जी मनीशा गिल जी गीतिका रेखा अनिता मोहम्मद ठीक है कविता यादाव जी ठीक है अब अर्षदीब जी अनुराग जी अर्चना कंबला जी मुकनत अजित जी राहूल जी बवीता आर जी अजित जी संबूख की हत्या नाटक है नाटक नरेंद्र कोईली अरोन राजपूज जी दुर्गेश जी प्रदीब जी सेलेश कुमार जी ठीक है सात्यों इसी प्रकार से जोड़ी रहें जिन भी सात्यों को दोस्तों क्या करना है यह ना ठीक है कॉमल जी संगीता कर तो दिया है कर दिया है किलियर तो हो गया है अनूप राचपूज जी अभी तो यही चलेगा पार्ट वाइच चलेगा कहानी चलेंगे है ना कॉमल चर्मा जी ठीक है जस्बंत जी स्वानू सिंग जी ओदय कुमार विपिन जी विसाल जी ठीक है मनीशा जी संतोज जी अनूराग अर्सदीप सभी को दनवाद यही सीरेच चलेगी अभी ठीक है इसी प्रकार से नरंतर अध्यन करती रहें और है ना ठीक है बिलकुल अलकारानी भागी रज्जी ठीक है बहुत बड़िया धन्वास अभी को जैहें सेल्फ इस्टेडी के लासे से अप में जुड़कर कि आप अपना अध्यन बहुत अच्छे कर सकते हैं ठीक है जुड़कर जिनको भी कोर्स में लेना है दोस्तों 1199 में आप इस कोर्स में अट